Hello friend, welcome to Gyaan plus. UP triple S C breaking news. जी हाँ दोस्तों, एक नई अपडेट निकल के सामने आ रही है। यूपी ट्रिपल एस सी से एक नई खबर निकल के सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप सही देख रहे होंगे यहाँ पे एएसओ भर्ती में धरना प्रदर्शन में अब एक नया रोमांचक मोड़ ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, एएसओ भर्ती ने एक नया रोमांचक मोड़ ले लिया है। अभ्यर्थियों का लगातार आमरण अनशन जारी है। इसी सिलसिले में अभ्यर्थी लगातार लखनऊ में धरना प्रदर्शन दे रहे थे, तो उसमें अब एक नई एंट्री हुई है। जी हाँ दोस्तों, एक नई भर्ती की एंट्री हुई जिसमें अभ्यर्थी वो अभ्यर्थी भी शामिल हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, हम अब जेई 2018 की बात कर रहे हैं। जेई 2018 की भी भर्ती कब पाँच सालों से अटकी पड़ी हुई है, तो अभी तक इसका कोई क्लियरेंस नहीं दिख रहा था, तो वे अभ्यर्थी भी अब आयोग में धरना प्रदर्शन का कार्य करने जा रहे हैं। वे भी आमरण अनशन पर बैठ चुके हैं। आयोग को कब आएगा इन बच्चों पर तरस, इस पे बात करने जा रहे हैं। अभ्यर्थियों का आमरण अनशन कब तक चलने वाला है, कब तक आपकी रिजल्ट की संभावना है, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे आपकी एक एक पुरानी फ़ोटो की तस्वीर साझा कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हमने वीडियो डाला था, ये जुलाई का वीडियो है। जी हाँ दोस्तों, लास्ट जुलाई में यह धरना प्रदर्शन, जुलाई अगस्त में धरना प्रदर्शन किया जा रहा था, सचिव जी से मिलने का कार्य किया जा रहा था। उसके बाद अगर आपको ले चले तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वही फ़ोटो है जिसमें काफ़ी मात्रा में एएसओ अभ्यर्थी रिजल्ट को लेके आयोग में धरना प्रदर्शन कर रहे थे। तो अगस्त से मान के चलिए आप, आज नवंबर का अंतिम स्थिति आ चुका है। अभी तक धरना प्रदर्शन अभ्यर्थियों का जारी है। अब 25 से 30 दिनों से के अंदर अंदर, 20 से 25 दिनों के अंदर मान के चलिए आप, आमरण अनशन पर अभ्यर्थी लग, लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। इनमें अब एक नई एंट्री जेई 2018 वाले अभ्यर्थियों की भी हो चुकी है। अब वे अभ्यर्थी भी लगातार धरना प्रदर्शन का काम करना स्टार्ट कर दिए हैं। वे भी इस आंदोलन में कूद पड़े हैं। अब आयोग को कोई न कोई डिसीजन जल्द ही लेना पड़ेगा, नहीं तो स्थिति बिगड़ती जा रही है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अंतिम परिणाम को लेकर धरने पर डटे जेई अभ्यर्थी। जी हाँ दोस्तों, अब जेई अभ्यर्थी भी जो धरना प्रदर्शन पर जुट गए हैं, उसके सिलसिले में यहाँ पे एक न्यूज़पेपर में कटिंग आई हुई थी, जिसे हम आपके सामने साझा कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से साल 2018 में विज्ञापित जूनियर इंजीनियर भर्ती का अंतिम परिणाम अभी तक लंबित पड़ा हुआ है। जैसे कि एएसओ भर्ती का जो परिणाम है लंबित पड़ा है, ठीक उसी प्रकार से अभी तक जूनियर इंजीनियर था जेई 2018 की भर्ती उसी पड़ी हुई है। परिणाम की मांग को लेकर अभ्यर्थी एक बार फिर से इको गार्डन में आमरण अनशन पर बैठ गए हैं। रविवार को दूसरे दिन जुटे अभ्यर्थियों का कहना है कि जब तक अंतिम परिणाम नहीं आ जाता तब तक धरना प्रदर्शन जारी रहेगा।
तो ऐसे में अभ्यर्थियों ने भी अब ठान लिया है कि जब तक रिजल्ट नहीं आ जाएगा वे वहाँ से हटेंगे नहीं, डटे रहेंगे, जी जान लगा के अपना हक मांगने का प्रयास कर रहे हैं। इससे संबंधित एक जैसे नई पॉजिटिव खबर आती है, हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। हम कामना करते हैं कि आयोग जल्द से जल्द आपके रिजल्ट पर काम स्टार्ट कर दे और आपका रिजल्ट जल्द से जल्द तैयार करके दे दे। वहीं जेई 2018 वाले अभ्यर्थियों से भी ये गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में वहाँ पहुँच के धरना प्रदर्शन को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न बनाए और अपने रिजल्ट की मांग को लेके आप आयोग से गुजारिश करते रहें। आशा करते हैं कि जल्द से जल्द आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। जहाँ तक एएसओ की बात है, एएसओ वाले अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और उनके जो रिजल्ट में है लगभग लगभग अब रिजल्ट का समय आ रहा है। अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं कि आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। फ़िलहाल इस वीडियो में अब इतना ही। मिलते हैं किसी नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।